कभी भी दो नौ की सवारी जो है आपको आपकी मंजिल तक नहीं पहुंचाता है।
हम्म, हम्म।
हो सकता है कभी भी दे सकता है, हो सकता है कल भी दे सकता है, ये तो बोर्ड के ऊपर निर्भर करता है।
जी।
लेकिन जो हमारी जानकारी है, जो न्यू होता है ना, तो उसको लगता है कि हम ये भी करेंगे, हम वो भी करेंगे, हम वो भी करेंगे, हम क्या करें क्या नहीं करें।
क्लास में सर कहीं ना कहीं से गाइडेंस मिल जा रही है, लेकिन जो सेल्फ स्टडी वाली है उसे गाइडेंस नहीं मिल पाती, उन छात्रों को सर क्या कहें?
और सिलेबस का कोई ना कोई एक पार्ट जरूर है जो कि उसका कमजोर है, इसी वजह से उसका मेंस नहीं हो रहा है। इस बार भी कटअप इक्यासी बेरासी गया है, यानी सौ क्वेश्चन में इक्यासी बेरासी गया है। मतलब अगली बार मेरिट का कटअप पचासी के आसपास होगा। कुछ बुक सेलेक्ट कर लीजिएगा और उस बुक को पढ़िएगा।
वो कौन सा बुक होगा सर, वो सजेस्ट?
आप इतिहास डेली पढ़ रहे हैं तो आपको करंट भी पढ़ना पड़ेगा। प्रैक्टिस सेट में एकदम वेरिएशन जरूरी है।
क्या सर बीपीएससी वाले दरोगा वालों के लिए सरदर्द है?
नहीं।
जय हिंद एवरीवन, मेरा नाम है ब्रजेश सत्यार्थी और On Duty में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों 1275 दरोगा की बहाली आई और उसकी प्रक्रिया भी पूर्ण हो गई। उसमें देखें तो कहीं ना कहीं लाखों छात्रों ने अप्लाई किया था, उसके बाद उसमें सिलेक्शन सिर्फ 1275 का हुआ। उसके बाद जो छात्र रह गए और जिन छात्रों ने नए नए ग्रेजुएशन किया, जो नए छात्र, जो न्यू कमर है बिहार daroga ki taiyari करना चाहते हैं, वो छात्र, नए छात्र, पुराने छात्र, सभी का एक ही सवाल है इस टाइम कि वैकेंसी कब आ रही है, कितनी संख्या हो सकती है वैकेंसी की, नए छात्र कैसे तैयारी करें, पुराने छात्र कैसे तैयारी करें और कैसे अंजाम तक पहुंचाए जैसे 1275 वालों ने फाइनली पहुंचाया। चलिए सर से बात करते हैं। इस समय हमारे साथ gyanbindu gs academy director raushan anand सर है। चलिए सर से बात करते हैं और सीधे जानते हैं कि वैकेंसी कब आ रही है, कैसे तैयारी की जाएगी। सर On Duty में आपका बहुत स्वागत है और समय देने के लिए बहुत शुक्रिया सर।
धन्यवाद।
आ, सर अभी छात्रों का बस एक ही सवाल है कि वैकेंसी कब आ रही है, क्योंकि जिस तरह से आस हो गया छात्रों की 2213, 2446 के बाद 2213 आ जाना, फिर 1275 आ जाना, तो कहीं ना कहीं इसका जो ये क्रम रहा है एकदम से संचय रहा है और एकदम ये मेंटेन रहा है। तो क्या लगता है सर कि ये मेंटेन ही रहेगा या चीज़ें बस ऐसे ही चल रही हैं?
नहीं, मेंटेन रहेगा। देखिए, नीतीश जी को सुशासन बाबू के नाम से जाना जाता है और पुलिस विभाग में उनका खासा जोर रहता है पुलिस विभाग में वैकेंसी को लेकर के। और 1275 वालों को जो है नियुक्ति प-, नियुक्ति पत्र जो है हमारे मुख्यमंत्री 21 तारीख को सौंप रहे हैं। और उस दौरान जो है हमको लगता है मुख्यमंत्री के द्वारा जो है वैकेंसी को लेकर अनाउंसमेंट कुछ ना कुछ निश्चित तौर पर किया जाएगा। और जहाँ तक हमारी जानकारी है, छठ बाद नोटिफिकेशन आने की संभावना है। हो सकता है कभी भी दे सकता है, हो सकता है कल भी दे सकता है, ये तो बोर्ड के ऊपर निर्भर करता है। लेकिन जो हमारी जानकारी है छठ बाद आएगा और सीटों की संख्या हमारी जानकारी के अनुसार 1800 प्लस रहेगा, 1800 प्लस और 2000 से कम रहेगा।
अठारह सौ प्लस है।
हाँ, देखिए है कि जो ट्रेनिंग दिया जाता है बीपीए राजगीर में, वहाँ का कैपेसिटी संभवतः 2000 ही है, मैक्सिमम 2000 है।
तो ट्रेनिंग सेंटर से ही जो है बोर्ड को एक गया है कि आप मैक्सिमम जो है 2000 तक वैकेंसी निकाल सकते हैं, ऐसा यानी हमको जानकारी।
अच्छा, तो इसका अर्थ सर एक तरह से और निकलता है कि अगर ये वैकेंसी आती है तो इसके बाद भी छात्रों को लगे रहना चाहिए, अगर जो नए हैं कि एकदम से इसके बाद भी वैकेंसी आय आती रहेगी क्या सर?
जहाँ तक हमारी जानकारी है 6000 के आसपास जो है वैकेंसी आगे पाँच साल में bihar si में आएगा और हर बार वैकेंसी वही 1800-2000 के आसपास आएगा।
हम्म। हम्म। तो कहीं ना कहीं ये प्रक्रिया चलेगी सर?
हाँ, ये अभी चलेगा लगातार।
सर नए छात्र हैं बहुत सारे जो नए नए एकदम से 1275 खत्म होने के बाद इस बार पहला अटेम्प्ट होगा उनका और तैयारी भी उनकी नहीं है, उन छात्रों का सवाल रहता है। और पुराने जो छात्र हैं वो कहते हैं कि हमसे कहाँ चूक हो गई कि हम नहीं जा पाए। बहुत सारे छात्र एक नंबर के लिए दो नंबर के लिए पीछे रह गए, हालांकि जिनका फिजिकल गिर गया उनका तो कोई बात नहीं, फिजिकल पे मेहनत करें, लेकिन सर तैयारी में किसी का पीछे चला जाना कहीं ना कहीं एक दो अंक के लिए, और जो नए छात्र हैं उन दोनों का सवाल रहता है। सर दोनों के लिए अलग अलग बता दीजिए कि अब छात्रों को क्या करना चाहिए। पहले तो सर बता दीजिए कि पुराने छात्र को क्या करना चाहिए, क्योंकि इनका एक छोटा सा और कहीं ना कहीं इसका सटीक होगा कि आप कहाँ मिस किए और मिस को कहाँ आपको फिलअप करना है, तो वो सर क्या चीज़ें होगी। और इसके बाद सर न्यू कमर के
देखिए, जिनका प्रीलिम्स हो गया है और मेंस नहीं हुआ है, तो इसका क्या मतलब है पता है?
हम्म। हम्म।
इसका मतलब ये है कि उसका सिलेबस पर पूरा पकड़ नहीं है।
हम्म।
और जो भी इस प्रकार के विद्यार्थी हैं उनको सबसे पहले अपने में आत्ममंथन करना चाहिए, चिंतन करना चाहिए कि आखिरकार सिलेबस का कौन सा सेगमेंट हमारा कमजोर रह गया है।
हम्म।
जैसे किसी का हो सकता है मैथ और रीजनिंग कमजोर रह गया है। सामान्य तौर पर उन लोगों का मेंस नहीं होता है जिसका मैथ और रीजनिंग कमजोर होता है, या किसी का साइंस कमजोर होता है, या हर किसी का अपना अलग-अलग कमजोरी होता है।
हम्म।
तो जिनका प्रीलिम्स हो रहा है, मेंस नहीं हो रहा है, तो उनको अपने में चिंतन करने की ज़रूरत है, अपनी कमी को पकड़ने की ज़रूरत है, और सिलेबस का कोई ना कोई एक पार्ट जरूर है जो कि उसका कमजोर है, इसी वजह से उसका मेंस नहीं हो रहा है।
हम्म।
तो उसके लिए हम ये सलाह देंगे कि आप अपनी कमजोरी को पहचानिए और सिलेबस का जो पार्ट आपका कमजोर है उस पार्ट पे आप पर्सनली काम कीजिए, उस पार्ट पर आप अच्छे से काम कीजिए, आपका अगली बार मेंस भी होगा।
हम्म। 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 हम्म।
तो उनके लिए ये है।
हम्म।
और जिनका प्रीलिम्स मेंस दोनों हो गया है, एक दो क्वेश्चन से मेरिट नहीं बना है, उनका फिजिकल भी हुआ, एक दो क्वेश्चन से मेरिट नहीं बना है, तो पढ़े हुए चीज़ों का बार बार रिवीजन और साथ ही साथ क्वेश्चन प्रैक्टिस मैक्सिमम।
अब आ जाते हैं सर नए छात्रों के सवाल पर, और सबसे ज़्यादा इन्हीं छात्रों को टेंशन होती है, यही खोजने में लगे रहते हैं कि हमें क्या पढ़ना चाहिए नहीं पढ़ना चाहिए, और वो खोजते हैं, अगर दरोगा खोजते हैं तो रौशन आनंद सर को खोजते हैं। क्या कहेंगे सर आप, और ख़ास करके उन छात्रों को सर जो पटना में नहीं है या अदरवाइज़ पटना में है भी, वो सेल्फ स्टडी कर रहे हैं या फिर घर पे हैं जो पटना नहीं आ पा, आ, आ पा रहे हैं इकोनॉमिक कंडीशन की वजह से, तो उन छात्रों के लिए जो सेल्फ स्टडी कर रहे हैं उन छात्रों के लिए, क्योंकि क्लास में सर कहीं ना कहीं से गाइडेंस मिल जा रही है, लेकिन जो सेल्फ स्टडी वाली है उसे गाइडेंस नहीं मिल पाती, उन छात्रों को सर क्या कहें?
देखिए, एक तो जो एकदम न्यू है,
हम्म।
उनसे तो पहली बात हम यही कहेंगे कि
सर एक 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 तो एकदम न्यू वाले के लिए बता दीजिए सर, और एकदम न्यू से सर थोड़ा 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 उसे सिलेबस विलेबस का पूरा एक तरह से कहे तो ज्ञान हो गया, उसे आइडिया हो गया और थोड़ा उन्होंने पढ़ भी लिया है, उनके लिए बता दीजिए।
देखिए, एक तो जो एकदम न्यू है, मतलब जैसे सादा कागज होता है तो उस पर लिखना बड़ी आसान होता है, और जो एकदम न्यू है उनके लिए, उनको तो हम ये सलाह देंगे कि सबसे पहली बात ये है कि आप एक
जी। हम्म। हम्म।
नाव की सवारी कीजिए।
जी।
कहा जाता है कभी भी दो नाव की सवारी जो है आपको आपकी मंजिल तक नहीं पहुंचाता है।
हम्म।
और जो न्यू होता है ना, तो उसको लगता है कि हम ये भी करेंगे, हम वो भी करेंगे, हम वो भी करेंगे, हम क्या करें क्या नहीं करें।
हम्म।
कुछ स्टूडेंट होता है कि जैसे वो जो है लुसेंट भी पढ़ेगा, कुछ दिन वो लुसेंट पढ़ेगा।
हम्म। हम्म। अच्छा, अच्छा, स्टडी मटेरियल के लिए सर कह रहे हैं कि किसी एक चीज़ के पीछे जाएं, किसी एक पर विश्वास करें।
हाँ
हम्म।
हाँ हाँ हाँ। तो जैसे वो पहले लुसेंट पढ़ेगा, लुसेंट उसका कंप्लीट नहीं होगा, वो घटना चक्र पकड़ लेगा, फिर घटना चक्र वो कुछ दिन पढ़ेगा, फिर घटना चक्र उसका कंप्लीट नहीं होगा, फिर वो क्राउन पकड़ लेगा, फिर क्राउन उसका कंप्लीट नहीं होगा, फिर कोई किसी कोई उसका सीनियर जो है किसी टीचर के बारे में बोल दिया तो उस टीचर का वो नोट पढ़ने लगेगा, फिर उस टीचर से भी दूसरे टीचर का पढ़ने लगा।
हम्म। हम्म।
मतलब ये हुआ।
तो इस संदर्भ में सर कह रहे हैं।
हाँ, इस संदर्भ में कह रहे थे।
जी।
और दूसरी बात जो है, बात इस संदर्भ में भी कह रहे हैं, किसी भी एक सोर्स पर विश्वास कीजिए।
हम्म। हम्म।
हर सोर्स, हर टीचर सब सही है, सब बेहतर है।
हम्म। हम्म।
किसी भी एक चीज पर जो है आप विश्वास करके काम कीजिए।
हम्म।
बहत्तर पब्लिकेशन का किताब पढ़ने से, बहत्तर टीचर के पास पढ़ने से बेहतर है एक ही पब्लिकेशन की किताब को बार बार पढ़े, एक ही किताब को बार बार पढ़े।
हम्म।
आपको जो भी पसंद आता है, जिसके लैंग्वेज को आप समझते हैं, जो एकदम अकॉर्डिंग टू एग्जाम आपको डिलीवर कर रहा है, तो आप उनके साथ जुड़ करके जो है तैयारी कर सकते हैं।
हम्म। जी।
एक तो ये है कि आप किसी के, अब तो ऑनलाइन का ज़माना है, आप कहीं पर भी हैं, बिहार के किसी भी कोना में है या कहीं पर भी हैं, तो आप ऑनलाइन कोर्स लेकर के जो है आराम से पढ़ सकते हैं।
अच्छा। हम्म। हम्म। जी, जी।
और देखिए, ऑनलाइन कोर्स तो बहुत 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 ज़्यादा फी किसी का भी नहीं है, आप निश्चित तौर पर उतना पे करके आप पढ़ सकते हैं।
हम्म, हम्म। नए छात्र नए छात्र के संदर्भ में कह रहे हैं सर।
लेकिन हाँ, नए नए छात्र, देखिए नए छात्र के संदर्भ में इसलिए कह रहे हैं ये बात कि अगर वो गाइडेंस में पढ़ता है, देखिए एक होता है सीनियर के गाइडेंस में पढ़ना, एक होता है टीचर के गाइडेंस में पढ़ना।
हम्म। जी, जी।
तो अगर आपके सीनियर अच्छे हैं, अच्छे तरीका से गाइड करते हैं, तो आप उनके गाइडेंस में भी पढ़ सकते हैं।
हम्म। जी।
फाइनली देखिए, पढ़ना आपको है, आपके लिए कोई पढ़ नहीं देगा।
हम्म। बिल्कुल।
या फिर आप किसी टीचर के गाइडेंस में पढ़िए जो एकदम न्यू है, जिनको कुछ भी समझ नहीं है, जिनको सिलेबस तक पता नहीं है, क्वेश्चन बैंक तक पता नहीं है, उनके लिए तो हम यही कहेंगे कि आप किसी अच्छे सीनियर गाइडेंस, सीनियर के जो एग्ज़ाम दिए हैं, जो एग्ज़ाम पास किए हैं, थोड़ा बहुत से छूट जाते हैं, गाइडेंस में पढ़े या किसी टीचर के गाइडेंस में पढ़े, या फिर अगर आपको सेल्फ स्टडी भी करना है तो सेल्फ स्टडी भी आप कर सकते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
सेल्फ स्टडी के लिए आप सबसे पहले क्वेश्चन बैंक पलटिए, क्वेश्चन बैंक को पढ़िए, वहाँ से एक आइडिया मिलेगा, वहाँ से सिलेबस का एक समझ विकसित होगा आप में, और फिर ये सब समझ जब आपसे आप में विकसित हो जाएगा तो फिर आप कुछ बुक सेलेक्ट कर लीजिएगा और उस बुक को पढ़िएगा।
हम्म। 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 अच्छा, वो कौन सा बुक होगा सर, वो सजेस्ट?
और ये तो हो गया बुक।
हम्म।
बुक का जहाँ तक सवाल है, देखिए हर बुक अच्छा है। और जैसे जैसे एक
जहाँ तक सर क्वेश्चन बैंक की बात है तो क्वेश्चन बैंक जो ज्ञान बिंदु वाली है तो फिर आ, वो उसके अलावा तो फिर कुछ बचता नहीं है। लेकिन सर उसके बाद अगर आप स्टडी मटेरियल कह रहे हैं सर, तो वो उसके लिए सर क्या सोर्स होगा?
देखिए अगर कोई एकदम न्यू कमर है, ठीक, एकदम न्यू कमर है, तो आप अगर किसी टीचर के गाइडेंस में नहीं पढ़ रहे हैं तो हमको लगता है कि लूसेंट आप पढ़ सकते हैं।
हम्म। हम्म। अच्छा।
लूसेंट आप पढ़ सकते हैं क्योंकि लूसेंट का जहाँ तक सवाल है उसका भाषा भी सरल है, उसको आप आराम से पढ़ के समझ सकते
हम्म। हम्म। लूसेंट कब पढ़ सकते हैं सर? क्वेश्चन बैंक लेने के बाद पढ़ सकते हैं या फिर दरोगा सोचे लूसेंट पढ़ सकते हैं?
हैं। दरोगा के बारे में आप सोचे हैं तो क्वेश्चन बैंक के साथ साथ आप लूसेंट भी पढ़ सकते हैं।
लूसेंट। सर अब बता दीजिए कि जिसकी तैयारी थोड़ी बहुत हुई है, इन द सेंस कि थर्टी परसेंट फोर्टी परसेंट तैयारी हुई है, वो दरोगा सोच लिए कि हमें बनना है, ट्राई कर रहे हैं, जैसे कि आपके भी कुछ पुराने जो बैचेस होंगे उसमें बच्चे हैं, और इसी तरह से जिन्होंने थोड़े दिन पहले तैयारी स्टार्ट करी वो क्या करे सर?
देखिए जिसका थर्टी परसेंट फोर्टी परसेंट ही सिर्फ पकड़ है तो सबसे पहले वो सिलेबस पर हंड्रेड परसेंट पकड़ बनाए, क्योंकि देखिए इस बार भी कटअप इक्यासी बेरासी गया है, यानी सौ क्वेश्चन में इक्यासी बेरासी गया है, मतलब अगली बार मेरिट का कटअप पचासी के आसपास होगा, मतलब सौ में पचासी, तो कहीं ना कहीं शत प्रतिशत सिलेबस पर आपको पकड़ बनाना होगा।
हम्म। जी। हम्म। हम्म। जी।
तो जिनका थर्टी परसेंट फोर्टी परसेंट तैयारी है उनके लिए तो हम उनको तो हम यही सलाह देना चाहेंगे कि आप सबसे पहले हंड्रेड परसेंट सिलेबस पर पकड़ बनाइए, और हंड्रेड परसेंट सिलेबस पर पकड़ बनाइए।
हम्म। जी।
और जैसे आपका थर्टी फोर्टी परसेंट है तो अगर सिक्सटी परसेंट एबव आपका तैयारी हो जाता है तो आप प्रैक्टिस सेट भी लगाना शुरू कर सकते हैं, और प्रैक्टिस सेट आपको लगाना शुरू कर देना चाहिए।
हम्म। हम्म।
देखिए जैसे बैट्समैन रोहित शर्मा बैट्समैन है,
हम्म।
तो वो जब जब ग्राउंड जाता है तो वो बैटिंग का प्रैक्टिस करता है, वो बॉलिंग का प्रैक्टिस नहीं करता है।
जी। हम्म।
आपके एग्जाम में फाइनली एमसीक्यू पूछा जाना है, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन पूछा जाना है, तो उस पर जितना आपका पकड़ बेहतर रहेगा आपके रिजल्ट के चांसेज उतने ज़्यादा रहेंगे। तो थर्टी फोर्टी परसेंट वाले लोग जो है सबसे पहले हंड्रेड परसेंट सिलेबस पर पकड़ बनाएं, और हंड्रेड परसेंट अगर नहीं भी होता है, सिक्सटी परसेंट प्लस होता है, तो आप जो है प्रैक्टिस सेट भी लगाना शुरू कर सकते
सर आपने उदाहरण जी जी। आपने सर क्रिकेट का उदाहरण दिया और कहा कि सर आपने कि रोहित शर्मा जो है वो जाएंगे तो बैटिंग की प्रैक्टिस करेंगे सर, लेकिन आ, देखा जाता है कि जैसे इंडिया का ग्राउंड है या फिर फॉरेन का कोई ग्राउंड है तो हर पिच पर जाकर प्रैक्टिस करनी पड़ती है और हर पिच का सर कहीं ना कहीं अलग मिजाज होता है। तो क्या सर इसी तरह से ये जो दरोगा एग्जाम है इसमें जो प्रैक्टिस सेट होता है तो वो तरह तरह की जो मार्केट में अवेलेबल है उसे लेकर करनी चाहिए या फिर कोई एक रिलायबल होना चाहिए, एक स्टेबलाइजेशन है दरोगा वाली एग्जाम में कि नहीं कोई एक प्रैक्टिस सेट सेट कर ले रहे हैं किसी का एक शुरू से अंत तक तो हो जाएगा, या फिर वेरिएशन उसमें होना चाहिए?
हैं। नहीं, प्रैक्टिस सेट में जो है ना वेरिएशन होना चाहिए।
हम्म।
प्रैक्टिस सेट में एकदम वेरिएशन जरूरी है, ठीक है।
जी।
कब किसका लग जाए प्रैक्टिस सेट है, कोई नहीं कह सकता है, मतलब प्रैक्टिस सेट में वेरिएशन होना चाहिए।
हम्म। सर करेंट अफेयर्स के लिए बता दीजिए, ये बड़ा मेजर रोल प्ले करता है जो कहीं ना कहीं प्रीलिम्स एग्जाम में। करंट अफेयर्स के लिए सर छात्र कह रहे हैं कि सर छठ के बाद वैकेंसी आ रही है, मतलब दो तीन महीने के बाद उसके बाद एग्जाम भी हो जाएगी, हार्डली सर फरवरी या मार्च में एग्जाम हो जाएगी।
फरवरी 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 मार्च
तो सर करंट अफेयर्स के लिए क्या अभी से जैसे तैयारी चल रही है वैसे करंट अफेयर्स की भी तैयारी करें या फिर करंट अफेयर्स को थोड़ा थोड़ा एकदम टैबलेट की तरह?
नहीं, देखिए यहाँ पे विद्यार्थी गलती करता है, यहाँ पे टीचर भी गलती करता है, संस्थान भी गलती करता है, हमसे भी गलती होता है।
हम्म।
तो करंट का जहाँ तक सवाल है, सबसे पहले आप वेटेज देखिए करंट का क्या है।
ठीक है।
आप पंद्रह परसेंट करंट का वेटेज मान करके चल सकते हैं।
हम्म।
अगर इतिहास से तेरह चौदह क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं तो तेरह चौदह पंद्रह करंट से भी पूछे जा रहे हैं।
जी।
आप इतिहास डेली पढ़ रहे हैं तो आपको करंट भी पढ़ना पड़ेगा, पढ़ना चाहिए।
हम्म।
तो यहाँ पर जो है संस्थान भी गलती करता है, टीचर भी गलती करता है और स्टूडेंट भी गलती करता है।
हम्म। हम्म।
वेटेज के अनुसार, वेटेज को देखते हुए तैयारी करना चाहिए।
हम्म।
और जहाँ तक करंट का सवाल है, अभी से पढ़ना चाहिए, अभी से एकदम पढ़ना चाहिए।
हम्म। जी सर।
और आप मान के चलिए फरवरी मार्च में आपका एग्जाम होगा तो लगभग पूरे एक साल का करंट आपको पढ़ना चाहिए, मतलब 2024 मार्च से लेकर इधर जो है 2025 फरवरी तक, 2025
हम्म। हम्म। करंट अफेयर्स के लिए सर कोई एक कहे तो एक अच्छा रिसोर्स क्या हो सकता है? न्यूज़पेपर, कोई मंथली मैगजीन या फिर डेली मैगजीन या फिर डेली कोई आ, किसी का भी वीडियो, क्या सर उसके लिए बेस्ट?
करंट के लिए जहाँ तक हमारा मानना है, करंट के लिए जो है अगर कोई डेली बेसिस पर न्यूज़पेपर पढ़े ना तो वो सबसे बेहतरीन माना जाता है।
हम्म। हम्म। लेकिन सर कहते हैं कि न्यूज़पेपर पढ़ना मतलब यूपीएससी की तरह उकेरना चीज़ों को और उसको नोट करना, कहीं ना कहीं ये चीज़ें एक लेंदी प्रोसेस के तहत हो जाती है और दरोगा वाले उतने लेंदी में जाना नहीं चाहते हैं।
मुश्किल मुश्किल हाँ मुश्किल है।
हम्म।
तो आ, उनके लिए हम आ, एक बुक सजेस्ट करना चाहते हैं पीडी प्रतियोगिता दर्पण का जो मासिक आता है उसको लेकर के आप पढ़िए उसका कलेक्शन जो है अच्छा रहता है और थोड़ा सरल भी है क्योंकि दरोगा का आप तैयारी कर रहे हैं तो बहुत ज़्यादा जो है टफ भाषा भी नहीं होना चाहिए।
जी। हम्म। जी। हम्म।
अब हम कोई दूसरा बुक बता दें जिसका टफ भाषा हो वो आप के समझ से भी बाहर हो जाए तो वो बेटर नहीं है।
हम्म।
मंथली आप पढ़ सकते हैं पीडी।
दरोगा वालों के सामने क्या बीपीएससी वालों की भी चुनौती है, क्या उससे भी उसे निपटना है?
देखिए सबसे बड़ा चीज़ क्या होता है जानते हैं? बेरोजगारी का धब्बा हटाना अपने ऊपर से जो है ना बेरोजगारी का धब्बा हटाना पहली प्रायोरिटी लोग का अब ये हो गया है।
जी।
तो इसी वजह से जो है बीपीएससी वाले भी जल्दी जॉब हो जाए बेरोजगारी का धब्बा उठ जाए इसी वजह से बीपीएससी वाले लोग इधर आ रहे हैं।
तो क्या सर बीपीएस हाँ। तो क्या सर बीपीएससी वाले दरोगा वालों के लिए सरदर्द है?
नहीं नहीं हो सकता है।
हम्म।
देखिए क्यों नहीं हो सकता है कि देखिए जो जेन्युइन बीपीएससी का लड़का है
हम्म। हम्म। हम्म हम्म।
जेन्युइन हम यहाँ पे जेन्युइन शब्द का प्रयोग कर रहे हैं जो जेन्युइन बीपीएससी का लड़का है ना उसका जो डाटा वाला क्वेश्चन होता है उस पर पकड़ थोड़ा कम होता है।
हम्म। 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 हम्म।
और bihar si की अगर हम लोग हम लोग बात करें दरोगा की अगर हम लोग बात करें तो यहाँ पर डाटा फैक्चुअल हाँ फैक्चुअल जो है फैक्चुअल ज़्यादा पूछा जाता है।
हम्म। फैक्चुअल हम्म।
तो बीपीएससी वालों का फैक्चुअल पे पकड़ थोड़ा कम होता है और दरोगा वालों का फैक्चुअल पे पकड़ थोड़ा ज़्यादा होता है।
हम्म।
तो मेरे ख्याल से हम जो विद्यार्थी के बीच रहते हैं हमको तो नहीं लगता है कि bihar si की तैयारी करने वाले छात्रों के लिए बीपीएससी के छात्र सरदर्द बनेंगे हमको ऐसा नहीं लगता है।
हम्म। बहुत शुक्रिया सर बात करने।
धन्यवाद।
देखिए हमारे साथ रौशन आनंद सर थे और सर ने बताया कि कब वैकेंसी आ रही है, कैसे तैयारी करें पुराने छात्र, कैसे तैयारी करें नए छात्र। बाकी आपका क्या कोई सवाल है कमेंट बॉक्स में लिखिएगा, जरूर मिलेंगे आपसे बहुत जल्द On Duty पर। जय हिंद।